नमस्कार विद्यार्थियों, मैं मक्खन गोयल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने pc sanchori YouTube channel पे। अपनी जो Mental Ability Reasoning की क्लासें चल रही है उनको आगे बढ़ाएंगे और आज अपन एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका वेन आरेख यानी वेन डायग्राम, जिसमें अपन देखेंगे कि वेन आरेख या वेन डायग्राम को अगर देखा जाए तो वेन आरेख यानी वृत्ताकार आकृति के अंदर कुछ नाम दिए हुए होंगे, कुछ आकृतियां दी होगी और उन नाम के आधार पर उन आकृतियों में एक संबंध भी होता है, वो अपन को दर्शाना होता है। तो मोटा मोटी रूप से अगर आपको मैं बताऊं, जो अपना वेन आरेख या वेन डायग्राम पार्ट है वो दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? दो प्रकार के, यानी दो भागों में उसको बांटा जाता है। जिसमें अपन अगर देखें तो पहला भाग अपन कह सकते हैं लॉजिक डायग्राम और फिर आ जाएगा अपना दूसरा data Venn diagram. Data Venn diagram. तो अपना जो वेन आरेख है टॉपिक, उसको अपन दो भागों में बांटेंगे, उसको अपन दो भागों में बांटेंगे। वह कौन कौन से भाग होंगे? तो पहला भाग होएगा logic Venn diagram, logic Venn diagram. दूसरा होएगा डाटा वेन डायग्राम। अब देखिए लॉजिक वेन डायग्राम क्या होगा और डाटा वेन डायग्राम क्या होगा, इसको भी अपन पूरा समझेंगे। लॉजिक वेन, लॉजिक वेन के अंदर क्या होगा कि अपन को नाम दिए हुए होंगे, अपन को नाम दिए होंगे, अपन को नाम दिए होंगे और उसी के आधार पर अपन को लॉजिक लगाना है, अपन को लॉजिक लगाना है और डायग्राम या आकृतियों का निर्धारण करना होगा। जबकि जो अपना डाटा वेन डायग्राम है या अपना जो डाटा वेन डायग्राम है उसके अंदर क्या होगा कि अपन को एक डाटा दे दिया जाएगा, अपन को एक डाटा दे दिया जाएगा कि आकृति बना के भाई वृत्ताकार आकृति वाले शिक्षक हैं, त्रिभुजाकार आकृति वाले जो है खिलाड़ी हैं और आयताकार आकृति वाले लेखक है, तो बताइए, फिर उनको मिक्स रूप में दे दिया जाएगा। तो वो हो जाएगा आपका डाटा वेन डायग्राम और लॉजिक वेन। जब इनके उदाहरण करेंगे तो अपने सारे टॉपिक्स भी या सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाएंगे। तो अपन अभी शुरुआत करेंगे लॉजिक वेन डायग्राम से, लॉजिक वेन डायग्राम से। और लॉजिक वेन डायग्राम को देखा जाए तो मोटा मोटी दस भागों में बांटा गया है। लॉजिक वेन डायग्राम में आप देखोगे तो इसके दस ही ऑप्शन बनते हैं, यानी जो भी अगर कोई क्वेश्चन आएगा उसका आंसर उन दस ऑप्शनों में से ही होगा, उन दस ऑप्शनों में से होगा। और इनको सरल करने के लिए देखेंगे तो लॉजिक वेन डायग्राम के अंदर आपको क्या करना है, सिर्फ तीन गोले बनाने हैं, सिर्फ तीन गोले बनाने हैं, कुछ इस तरीके से।
इन्हीं तीन गोलों का प्रयोग करते हुए अपन को आंसर ढूंढना होगा। जैसे मैं आपको समझाऊं, देखिए आप हमारे साथ पूरी अंत तक बने रहिए ताकि आपको टॉपिक आसानी से समझ आ सके। देखिए सबसे पहला प्रकार आप देखेंगे तो सबसे पहले प्रकार में तीनों गोले अलग-अलग दिए हुए होंगे। तीनों आकृतियां या जो वर्ताकार है इसमें हमेशा यही आकृति मिलेगी, वेन डायग्राम यानी गोल आकृतियां, इसमें आपको हमेशा इसी आकृतियों के रूप में आंसर मिलेंगे। अब देखिए यह ऑप्शन कब राइट होगा, यह ऑप्शन कब राइट होगा, जब आपको दिए गए तीनों ऑप्शन क्या हो, अलग हो। जब आपको दिए गए तीनों ऑप्शन क्या हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे। यह किस स्थिति में होगा, इसमें आपको तीन ही वर्ताकार आकृति मिलेगी, चौथी का कोई क्वेश्चन आज तक बना ही नहीं है। आज तक जितने भी क्वेश्चन बने हैं उसमें तीन ही वर्ताकार आकृतियों का प्रयोग किया गया है। जैसे अगर आपसे कह दिया जाए क्वेश्चन के अंदर कि जानवर, पुरुष और फर्नीचर, क्या चीज, जानवर, पुरुष और फर्नीचर, तो देखिए तीनों अपने आप में क्या है, अलग अलग है, तीनों अपने आप में अलग अलग है। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए इस वेन आरेख का प्रयोग किया जाएगा। जैसे आपको ऐसा ही क्वेश्चन दिया होगा, ठीक है, और कहेगा कि निम्नलिखित क्वेश्चंस को किस वेन डायग्राम के द्वारा प्रदर्शित करेंगे, तो अपन इस स्थिति में आपको तीनों जो वर्ताकार आकृतियां हैं उनको भिन्न भिन्न दर्शाना होगा। दूसरा देखिए कि अभी तक तो क्या थे, तीनों अलग अलग थे। अब आप क्या कीजिए, दो को और एक को अलग रख दीजिए, दो वेन हो गए मिक्स और एक हो गया अलग। अब इसके लिए क्या ऑप्शन बनते हैं, तो वह देखिए, जैसे पिता, चाचा और महिला, पिता, चाचा और महिला, क्या बन गया, पिता बन गया, चाचा बन गया और महिला। ऐसा अगर क्वेश्चन पूछा जाए आपसे और पूछे कि इसका आंसर कौन सा होगा, तो इस स्थिति में यह जो वेन आरेख है यह इसका आंसर होगा। इस स्थिति में यह जो वेन आरेख है वो इसका आंसर होगा। कैसे, देखिए पिता, चाचा, महिला, महिला अपने आप में क्या है, स्त्रीलिंग है, तो एक अलग हो गई। अब पिता हो गए, चाचा हो गए, तो आपको भी पता है कि आपके पिताजी किसी और के चाचा भी हैं। अगर मैं इस वेन आरेख को, इस वेन आरेख को पिता कहूं और इस वेन आरेख को चाचा कहूं, तो आप ध्यान देंगे, आप ध्यान दीजिए, जैसे चाचा और पिता।
यानी आपके चाचा भी हैं और आपके यहाँ पे आप हैं। खुद को मान लीजिए, इसको समझने के लिए आप खुद को यहाँ पे मानिए कि आपके पिता है और आपके भी चाचा हैं, लेकिन आपके पिता भी तो किसी के चाचा हो सकते हैं, आपके पिता भी तो किसी के चाचा हो सकते हैं। तो इस स्थिति में देखिए, पिता के कुछ भाग को चाचा के सर्कल के द्वारा काटा गया है। इस स्थिति में चाचा के सर्कल द्वारा पिता के भाग को काटा गया है, क्योंकि आपके पिता या पिताजी किसी अन्य भाई का जो लड़का होगा उसके चाचा भी होंगे, पिताजी अपने भाई के लड़के के चाचा कहलाएंगे। अब आ गई चाचा की बारी, तो आप देखेंगे, देखेंगे भी जो चाचा होता है वो अपनी संतान का पिता भी तो होता है। चाचा जो होता है वो अपनी संतान का पिता भी होता है, इसीलिए चाचा का जो सर्कल था उसको पिता के सर्कल के द्वारा काटा गया है, बांटा गया है, काटा गया है। जबकि महिला पिता कभी नहीं बन सकती और महिला चाचा कभी नहीं बन सकती, इसलिए महिला को अलग से रखा गया है, इसीलिए महिला को अलग से रखा गया है। अब देखिए तीसरा प्रकार। अब तो क्या था, पहले देखिए तीनों अलग थे, फिर एक के पास आया, और अब क्या होगा कि जो है एक डायग्राम, एक सर्कल दूसरे सर्कल के अंदर स्थापित कर दिया। एक जो सर्कल है वो अंदर स्थापित कर दिया और एक सर्कल अलग ही रख लिया है। तो इसके लिए कौन सा ऑप्शन बनता है, तो इसके लिए ऑप्शन बनेगा, जैसे आप कहेंगे कि पुरुष, पिता और महिला, क्या बन गए, पुरुष, पिता और महिला। तो आप देखेंगे कि सबसे पहले पुरुष और पिता की बात हो रही है और महिला भी साथ में शब्द अपन को दिया है। तो देखिए स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की बात की जाए तो महिला स्त्रीलिंग के अंतर्गत अलग हो जाएगी और पुरुष और पिता, आपको पता है सभी जो पुरुष हैं उनमें कुछ पुरुष किसी ना किसी के पिता भी होते हैं। इसलिए आपने देखा होगा जो बड़ा सर्कल है उसको पुरुष माना गया है और छोटा सर्कल है उसे पिता के रूप में माना गया है, और अन्य जो सर्कल दिया है इसको महिला से इंडिकेट किया गया है, प्रदर्शित किया गया है। इसीलिए अगर ऐसे ऑप्शन हो तो उसका आंसर क्या होगा, ऐसा सर्कल बनेगा, ऐसे सर्कल बनेंगे। देखिए ये कौन सा प्रकार पढ़ रहे हैं अपन, यह इसका जो लॉजिक वेन डायग्राम है इसका प्रकार पढ़ रहे हैं। लॉजिक यानी अपन लॉजिक लगा रहे हैं कि अपने पास जानवर, पुरुष, फर्नीचर तीन ऑप्शन है तो उनमें यह वेन डायग्राम लगेगा, और पिता, चाचा, महिला है तो यह वेन डायग्राम लगेगा, पुरुष, पिता और महिला है तो इसमें यह डायग्राम लगेगा। यह कैसे किया, अपन ने लॉजिक लगाया है।
इसीलिए इस कैटेगरी को लॉजिक वेन डायग्राम की कैटेगरी के अंदर रखा जाएगा। ठीक है, ऐसे दस प्रकार हैं, तीन अपन ने कर लिए, आगे अपन और देखते हैं चौथा। अब देखिए क्या हुआ था कि पहले अलग थे, फिर एक पास में आया, फिर एक अंदर घुस गया। ठीक है, अब चौथे के अंदर क्या होगा कि यह तो स्थिति सेम ही रहेगी, लेकिन यह जो दूर था यह भी इसके पास आ जाएगा, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से। अब इसके लिए कैसा क्वेश्चन बनता है, तो इसके लिए आप क्वेश्चन देखेंगे तो आप देखिए पुरुष, पिता और बच्चे, पुरुष, पिता और बच्चे। देखिए आप यह भी कह सकते हैं कि बच्चे सारे पुरुष होते हैं, नहीं, क्योंकि अपन को पता है भाई बच्चा हो जो जब छोटा होता है, चाहे वह लड़का हो चाहे लड़की हो, उसे बच्चा ही कहा जाता, उसे हमेशा लड़का ही कहा, सॉरी, जो लड़का या लड़की अगर छोटी अवस्था में है तो उसे हमेशा बच्चे ही कहा जाता है। इसलिए आप देखेंगे जो बड़ा सर्कल है वो पुरुष से प्रदर्शित होगा और बड़े सर्कल के अंदर है वह हमेशा पिता से ही प्रदर्शित होगा, क्योंकि पिता हमेशा पुरुष ही कहलाता है, या जो पुरुष होगा वही हमेशा पिता बनेगा और जो पिताजी है वह हमेशा पुरुष ही होंगे। इसलिए बड़े सर्कल के अंदर पिताजी को, पिताजी वाला जो सर्कल है उसको डिनोट किया गया है या दर्शाया गया है। अब देखिए यह जो सर्कल बचा है इसको बच्चे के नाम से जाना जाएगा। क्यों? क्योंकि आप देखिए यह जो सर्कल है बच्चे का, यह पुरुष के सर्कल को तो काट रहा है लेकिन पिता के सर्कल को नहीं काट रहा, क्योंकि पिताजी कभी भी बच्चे नहीं होते, पिताजी कभी भी बच्चे नहीं होते, लेकिन बच्चे पुरुष जरूर हो सकते हैं। अगर बच्चे पुरुष हो सकते हैं, अगर बच्चा क्या है, लड़का है, नर है, पुल्लिंग की कैटेगरी में आता है बच्चा, तो वह पुरुष की कैटेगरी में भी आएगा। इसीलिए पुरुष का जो वेन डायग्राम था उसके द्वारा बच्चे के डायग्राम को काटा गया है। यह ऐसे अगर ऑप्शन हो तो उनके लिए ऐसा वेन डायग्राम आपको दिया गया होगा। आगे देखिए अपना पांचवा प्रकार। अब इस स्थिति में क्या होगा, पहले आपने देखा ये सारे सीरियल में चलेंगे, ध्यान दीजिएगा, एक को समझ लीजिए one by one step by step बढ़ते जाएंगे। अब देखिए इसने एक को काटा है, अब ये दोनों को काट लेगा, बड़ा छोटा, और फिर ये देखिए इस तरीके।
बड़ा सर्कल, उसके अंदर छोटा सर्कल, और एक जो सर्कल है वो बड़े छोटे को दोनों को काटते हुए अलग हो रहा है। अब इसके लिए कैसे ऑप्शन बनेंगे, तो इसके लिए मैं आपको बता दूं, ऑप्शन आपके बन सकते हैं स्त्री, मां और डॉक्टर। स्त्री, मां और डॉक्टर। तो आप कह सकते हो इस सर्किल के अंदर जो बड़ा सर्किल है वह स्त्री को प्रदर्शित करेगा और बड़े सर्किल के अंदर जो सर्किल है वह मां को प्रदर्शित करेगा, क्योंकि स्त्री मां है जो हमेशा ही स्त्री की कैटेगरी में आएगी, स्त्रीलिंग होती है, इसीलिए मां की श्रेणी को स्त्रीलिंग में लिखा जाता है। और सारी स्त्रियां मां हो ऐसा भी नहीं होता, स्त्रियां छोटी भी उम्र में हो तो वो मां की कैटेगरी में नहीं आती है, इसलिए स्त्री का जो पूरा भाग था उसके कुछ एक भाग को मां के नाम से प्रदर्शित किया गया है। और एक जो अन्य सर्किल है उसे दोनों को काट रहा है, स्त्री को भी काट रहा है और मां को भी काट रहा है, तो यह डॉक्टर के नाम से जाना जाएगा। क्यों जाना जाएगा? क्योंकि एक डॉक्टर स्त्री भी हो सकती है और वही स्त्री मां भी हो सकती है, वह स्त्री मां भी हो सकती है। अगर वह डॉक्टर स्त्री यहाँ पे विराजमान है तो आप देखेंगे कि वह डॉक्टर की श्रेणी में भी आ रही है और जो मां है उसकी श्रेणी में आ रही है और महिला की कैटेगरी के अंदर भी आ रही है। तो एक डॉक्टर हमेशा स्त्री हो ये कोई जरूरी नहीं, लेकिन कभी कभार स्त्री हो सकती है और वह स्त्री मां भी हो सकती है। इसलिए इन ऑप्शंस के लिए ऐसे वेन डायग्राम का प्रयोग किया जाएगा। आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन क्या मिलेगा, एग्जाम में आपको ऐसा दिया होगा और आपको इन वेन डायग्राम में से राइट करना होगा, यानी इस कैटेगरी के लिए कौन सा वेन डायग्राम बनेगा। ऐसे दस ही वेन डायग्राम बनते हैं और सारों के आंसर उसी में है। जितने भी क्वेश्चन बनेंगे उनके दसों के दस में डायग्राम में आंसर है। पांच तो हो गए, आगे देखिए अपन छठा सिक्स नंबर अपन देखेंगे। अब क्या है, एक बड़े गोले में दो छोटे छोटे वेन को दर्शाया गया है। एक बड़े वेन आरेख में दो छोटे छोटे वेन आरेख को दर्शाया गया है। तो इसके लिए क्या क्वेश्चन बन सकता है, इसके लिए क्वेश्चन बन सकता है पुरुष, पिता और चाचा। पुरुष, पिता और चाचा। अपन को पता है पुरुष के अंदर ही जो पिताजी आएंगे और उसी में चाचा जी भी आएंगे, उसी के अंदर पुरुष आएंगे और उसी में चाचा जी, यानी जो पुरुष है पुरुष ही पिताजी होते हैं और चाचा भी क्या होता है, पुरुष ही होता है। इसीलिए ऐसे ऑप्शंस के लिए ऐसे वेन डायग्राम का प्रयोग किया जाएगा या वेन आरेख का प्रयोग किया जाएगा। आगे देखिए अपना नेक्स्ट सात नंबर अगर देखें तो आप देखेंगे कि आप देखेंगे कि एक बड़े वेन में दो छोटे वेन हैं, लेकिन वह एक दूसरे को काट भी रहे हैं, लेकिन वह एक दूसरे को काट भी रहे हैं। तो इसके लिए कैसा क्वेश्चन बन सकता है? तो इसके लिए क्वेश्चन बन सकता है आपका मां, डॉक्टर और महिला, मां, डॉक्टर और महिला। तो इस स्थिति में आप देखिए कि सबसे बड़ी हो जाएगी महिला, तो जो बड़ा सर्कल है वो किसको प्रदर्शित करेगा? महिला की कैटेगरी को या श्रेणी को प्रदर्शित करेगा। अब मां और डॉक्टर है तो आपको पता है, आपको पता है कि महिलाएं डॉक्टर भी हो सकती है और महिलाएं मां भी हो सकती है, महिलाएं डॉक्टर भी हो सकती है और महिलाएं मां भी हो सकती है और मां भी डॉक्टर हो सकती है। यानी जो एक महिला है वो दोनों किरदार निभा सकती है, मां का, का भी और डॉक्टर का भी, मां का भी और डॉक्टर का भी। तो इस स्थिति में आप देखेंगे कि एक डायग्राम है वो डॉक्टर को प्रदर्शित करेगा और दूसरा मां को प्रदर्शित करेगा, क्योंकि यह दोनों महिला की कैटेगरी में है। अब मां डॉक्टर भी तो बन सकती है ना, तो इसीलिए मां के आरेख वेन डायग्राम के द्वारा डॉक्टर के वेन डायग्राम को काटा गया है। सारी डॉक्टर महिलाएं हो यह कोई जरूरी नहीं है। तो इस स्थिति में इस आधे भाग को मां के महिला के द्वारा काटा गया है। तो ऐसे ऑप्शंस के लिए यह आंसर होगा। आगे देखिए आठवां अगर अपन प्रकार देखें तो अब क्या बनेगा, अब बन जाएगा अपना इस तरीके का। अगर कोई इस तरीके का अगर कोई वेन डायग्राम बने तो उसके लिए क्वेश्चंस क्या बनेगा, तो आप ध्यान दीजिए। जैसे अगर आपको कहा जाए फल, और फल में भी कौन सा फल, आम, और आम भी कौन सा, लंगड़ा, तोतापुरी, आम की भी क्या है कैटेगरी होती है। तो अगर यहां पे लिखा है लंगड़ा आम या कच्चा आम, क्या लिखा है, लंगड़ा आम या कच्चा आम, तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए, ऐसे क्वेश्चंस के लिए यह राइट होगा, क्योंकि आपको पता है कि आम और लंगड़ा आम दोनों ही क्या होते हैं, फल होते हैं। लेकिन लंगड़ा आम किसकी कैटेगरी में आता है, आम की कैटेगरी में आता है। तो बड़ा जो सर्कल है वह हमेशा फल के लिए प्रयोग होगा उससे जो छोटा सर्कल है वह आम के लिए प्रयोग होगा और सबसे छोटा जो सर्कल है वह लंगड़ा जो आम होता है या जो कच्चा आम होता है उसके लिए प्रयोग किया जाएगा। क्योंकि सारे आम कच्चे हो ये कोई जरूरी नहीं है, इसलिए इसके थोड़े से भाग को इसने कच्चे आम से प्रदर्शित किया गया है। और सारे आम फल हो यह भी कोई जरूरी नहीं, लेकिन आम फल की कैटेगरी में आता है, इसलिए फल के भाग को आम से प्रदर्शित किया गया है और आम के भाग को ही लंगड़े आम से प्रदर्शित किया गया है। ऐसा जो ऑप्शन होगा वो ऐसे क्वेश्चंस के लिए आंसर राइट करेगा। आगे देखिए नौ नंबर, आगे देखना है नौ नंबर। जब तीनों एक दूसरे के अंदर प्रवेश कर चुके हैं तो आपस में काट के भी तो ऐसे क्वेश्चंस बना सकते हैं वो। यह अभी तक अपन ने देखिए डायग्राम नहीं देखा है, यह अभी तक अपन ने डायग्राम नहीं देखा है, तो इसी को अपन समझेंगे अब। अब देखिए यह किस कैटेगरी के लिए आएगा कि मध्य का जो है वो दोनों को काट रहा है, मध्य का जो है वो दोनों को काट रहा है। तो इस स्थिति में आपके लिए ऑप्शन आ सकता है कि पुरुष, डॉक्टर और स्त्री, पुरुष, डॉक्टर और स्त्री। तो देखिए इस स्थिति में जो पहला सर्कल है वो पुरुष को प्रदर्शित करेगा, मध्य सर्कल है डॉक्टर को प्रदर्शित करेगा और तीसरा जो सर्कल है वो स्त्री को प्रदर्शित करेगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है डॉक्टर पुरुष भी हो सकता है और डॉक्टर महिलाएं भी होती है, स्त्री भी होती है, लेकिन सारे डॉक्टर महिलाएं हो या सारे डॉक्टर पुरुष हो ऐसा भी अपन कह नहीं सकते। इसलिए मध्य भाग को डॉक्टर से प्रदर्शित किया गया है, तो कुछ डॉक्टर पुरुष होंगे और कुछ डॉक्टर स्त्रियां या महिलाएं होगी। इस स्थिति में ऐसा ऑप्शन आपके लिए राइट होगा। आगे देखिए दसवां और लास्ट प्रकार, वेन आरेख को इससे ज्यादा टुकड़ों में नहीं बांटा जा सकता। तो इस स्थिति में देखिए कि तीनों आपस में मिल जाएं कुछ इस तरीके से, तीनों हैं जो आपस में मिल जाएं कुछ इस तरीके से। अब इसके लिए क्या क्वेश्चन बनेगा? इसके लिए क्वेश्चन बन सकता है आपका कि जैसे दे रखा हो शिक्षक, शिक्षक और शिक्षक का शौक है गाना, गायक, और उसी शिक्षक का शौक भी है लेखक यानी लिखना। अगर आप कहेंगे कि यह जो सर्कल है इसको मैं शिक्षक से प्रदर्शित करूंगा और यह जो सर्कल है इसको गायक से प्रदर्शित करूंगा, और तीसरा जो सर्कल है उसको अपन लेखक से अगर प्रदर्शित करेंगे तो आप देखिए कि जो अगर शिक्षक है वो गायक भी तो हो सकता है और वही शिक्षक लेखक भी तो हो सकता है, क्योंकि शिक्षक को गाने का भी शौक हो सकता है और लेखक का शौक भी हो सकता है, यानी तीनों गुण एक व्यक्ति में हो सकते हैं। इसीलिए आप देखेंगे कि यहाँ पे तीनों सर्कल एक दूसरे को काट रहे हैं और गायक है वह भी शिक्षक हो सकता है, वह लेखक भी हो सकता है, इसीलिए यहाँ पे तीनों सर्कल काट रहे हैं। यहाँ पे दो दो गुण भी हो सकते हैं उस इंसान में और तीनों गुण भी हो सकते हैं। तो ऐसे ऑप्शंस के लिए ऐसे वेन डायग्राम का प्रयोग किया जाएगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसी तरीके से अपनी नोटबुक के अंदर वीडियो को दो मिनट रोक के उतार लीजिए, नोट कर लीजिए, ताकि वेन डायग्राम पर आधारित जितने भी क्वेश्चन होंगे ना उनको अपन इसी तरीके से आसानी से कर पाएंगे। इससे ज्यादा इसमें कोई भी प्रकार नहीं बनता है। देखिए मोटा मोटी मैं आपको बताऊं तो वेन डायग्राम के अंदर सिर्फ तीन वृत्तों का खेला है। किनका? तीन डायग्राम, यानी तीन जो गोलाकार वृत्त हैं उन्हीं के बार बार जो वेन डायग्राम के क्वेश्चन है उसमें भी कौन से जो लॉजिक वेन डायग्राम है इसके सारे क्वेश्चन इसी पे घूमेंगे, इसी पर आधारित है। अगर इन तीन डायग्राम का खेल आपको समझ में आ गया तो आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होने की संभावना पूरी की पूरी है। और इन तीन वेन डायग्राम को या तीन वृत्ताकार आकृतियों को किस किस भागों में बांटा जा सकता है वो भी मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। तो पहला अगर आप देखोगे तो देखिए तीनों अलग अलग है, तो इस स्थिति में दिए गए तीनों जो ऑप्शन होंगे वो अलग अलग होंगे। पहले फिर आप देखा दो मैच हो गए और एक अलग हो गया है। फिर आपने देखा कि एक गोले के अंदर दूसरा गोला प्रवेश कर दिया है और एक गोला अलग से है। फिर चौथे में देखोगे एक गोला काट रहा है, फिर दोनों को काट रहा है, फिर एक गोले के अंदर दोनों गोले आ चुके हैं वृत्ताकार आकृति, और इसमें अंदर के दोनों गोला आपस में काट रहे थे, बड़े में छोटा फिर छोटा, और तीनों आपस में एक दूसरे को काट रहे थे इस तरीके से, और यहाँ पे इस तरीके से। ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे इसके अंदर कि वेन डायग्राम के अंदर आपको क्वेश्चन दिया हुआ होगा और क्वेश्चन का फॉर्मेट यह होगा और आंसर का फॉर्मेट आपका यह होगा, और आंसर का फॉर्मेट फिक्स है, इन्हीं दस ऑप्शनों में से आएगा, इन्हीं दस ऑप्शन में से आएगा। आपको सिर्फ, आपको सिर्फ इतना ही ज्ञात करना है कि कौन सा राइट करे, कौन सा राइट करें कि पिता, पुरुष और बच्चे दे रखे हैं तो यह होगा, स्त्री, माँ और डॉक्टर दे रखा है तो यह होगा, पुरुष, पिता, चाचा करें तो ऐसा होगा, और अगर लेखक, शिक्षक, गायक है तो ऐसा क्वेश्चन बनेगा। इस स्थिति में अपन यह राइट नहीं कर सकते, ठीक है, और इस स्थिति में ना तो यह कर सकते हैं। इसीलिए ऑप्शन को देखते हुए वेन आरेख की स्थिति को आपको पहचानना होगा कि वह किस कैटेगरी के अंदर आएंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या दो मिनट वीडियो को पुश करके इस जानकारी को नोट कर लीजिए। यह जो सभी वेन आरेख हैं ये लॉजिक डायग्राम के हैं, डाटा वेन के भी इसी में होंगे, उसमें सिर्फ आपको डाटा दे रखा होगा, वो भी अपन एग्जाम्पल के साथ सॉल्यूशन करेंगे। एक बार लेते हैं अपन उदाहरण कुछ एक। जैसा आप देखिए चार उदाहरण आपके लिए लेके आया हूं और इन उदाहरणों के आंसर है जो दिए गए जो दस वेन डायग्राम थे ना उन्हीं में से होंगे। अब देखिए जैसा पहला क्वेश्चन है आपके पास में टेबल, कुर्सियां और फर्नीचर। जैसे आप देखिए ए ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो आपके पास में ऑप्शन है ये वेन डायग्राम। बी ऑप्शन अगर आप देखेंगे तो आपके पास में, और सी ऑप्शन अगर आप देखेंगे ये डायग्राम, और अगर डी ऑप्शन अगर आप देखें तो आपके पास में डायग्राम हो सकता है यह है। अब क्वेश्चन एग्जाम में ये बनेगा, टेबल, कुर्सियां और फर्नीचर को कौन सा वेन डायग्राम प्रदर्शित करता है? टेबल, कुर्सियां और फर्नीचर को कौन सा वेन डायग्राम प्रदर्शित करता है? तो अपन को पता है कि दिए गए सर्किलों की संख्या होगी हमेशा ही तीन, और तीन ही आपके पास में होंगे ऑप्शन, और इन ऑप्शन को सर्किल के अनुसार ही व्यवस्थित करना होगा कि टेबल, कुर्सियां और फर्नीचर के लिए कौन सा वेन डायग्राम प्रदर्शित होगा। तो आपको पता है, क्या पहले को देखिए, क्या तीनों अलग होते हैं आपस में, क्या दो समान एक अलग, या तीनों आपस में किसी ना किसी प्रकार से समान होते हैं, या एक के अंदर दो समाहित होते हैं, या एक के अंदर दो समाहित होते हैं। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन राइट होगा, क्योंकि टेबल और कुर्सी किसकी कैटेगरी के अंदर आती है, फर्नीचर की कैटेगरी के अंदर आती है। इसीलिए तो यहाँ पे अपना बड़ा सर्किल है, यह किसको प्रदर्शित करेगा, फर्नीचर को प्रदर्शित करेगा। और अंदर जो दो छोटे छोटे दे रखे हैं उसमें एक भाग हो जाएगा टेबल का और एक भाग हो जाएगा कुर्सियों का, एक भाग हो जाएगा टेबल का और एक भाग हो जाएगा कुर्सी का।
क्योंकि आपको पता है भी टेबल और कुर्सी आती तो फर्नीचर की कैटेगरी में है, लेकिन होती दोनों अलग अलग है, इसलिए बड़े फर्नीचर में दोनों को अलग अलग सर्किल के द्वारा बताया गया है। और सर्किल का बड़े का छोटा भाग है, क्योंकि सारा फर्नीचर कुर्सियां या टेबल भी नहीं होती है, फर्नीचर का कुछ भाग ही टेबल कुर्सियां होती है, इसलिए इसको दो छोटे छोटे भागों में प्रदर्शित किया गया है। आगे देखिए नेक्स्ट में दे रखे हैं टाई, कमीज और पतलून। टाई, कमीज और पतलून। अब बताइए इसके लिए कौन कौन से ऑप्शन बनते हैं, तो आप पहले में देख लीजिए, ये सारे ऑप्शन सभी के लिए ऐसे ही बनेंगे और यह ऑप्शन उन्हीं दस में से होंगे जो अपन ने कुछ देर पहले लिखे हैं या किए हैं। अगर अपन ने उन दस को अच्छे से समझ लिया है तो अपन को कोई भी क्वेश्चन को आंसर देने में किसी प्रकार से कोई दिक्कत भी नहीं होगी। सबके आंसर इसी इन्हीं दस में से समाहित है। यानी वेन डायग्राम अगर आपको समझना है तो आप जो वेन डायग्राम की दस श्रेणियां हैं या दस जो कैटेगरी बनती है उनको समझ लो और फिर हो जाएंगे। जैसे आप देखिए टाई है, कमीज है और पतलून है। तो अपन को पता है टाई, कमीज, पतलून। कमीज यानी शर्ट जिसे अपन कहते हैं पहनते हैं, पतलून यानी पैंट जिसे अपन पहनते हैं, टाई जो कमीज के ऊपर लगाई जाती है। तो इस स्थिति में तीनों जो दिए गए हैं वह अलग अलग हैं, तीनों जो दिए गए हैं वह अलग अलग है। यहाँ पे देखिए टाई है, कमीज है और पतलून है। तीनों ऑप्शन क्या है अपने भाग में, यानी जो कमीज होता है वो अलग होता है, पतलून अलग पहनने के लिए होती है और टाई अलग पहनने के लिए होती है। तो इस स्थिति में यहाँ पे आपका कौन सा ऑप्शन राइट होगा, जो ए ऑप्शन है वह राइट होगा, क्योंकि तीनों अलग अलग कैटेगरी की है। तीनों क्या है, अलग अलग कैटेगरी की है। अगर आप ध्यान दीजिए एग्जामिनर क्या करे, यहाँ पे जो टाई का ऑप्शन है इसको हटा के यहाँ पे लिख दे कपड़ा। तो अब बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा, क्योंकि पहला तो होगा नहीं। अब अब बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। ऑप्शंस को पढ़िए। कपड़ा है, कमीज है, पतलून है। तो आपको पता है इसमें आपका जो ऑप्शन राइट होगा वह कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा, क्योंकि कमीज किसका बना होता है, कपड़े का बना होता है। पतलून या पैंट किसकी बनी होती है, कपड़े की बनी होती है। तो बड़ा जो सर्कल हो गया वह कहलाएगा इसमें कपड़ा, और जो दो छोटे छोटे सर्कल हैं वह कहलाएंगे कमीज और पतलून।
ऐसे। इसीलिए आपको क्या करना होगा, इन तीनों ऑप्शन को अच्छे से पढ़ना है और देखना है आपस में कोई किसी प्रकार से संबंध तो नहीं है। अगर यहाँ पे टाई की कपड़े की जगह टाई हो तो आपका ये ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि तीनों क्या है, अलग अलग है। और एक ऑप्शन चेंज करते ही देखिए वेन डायग्राम भी क्या हो गया, चेंज हो गया। कौन सा बन जाएगा, यह बन जाएगा। इसलिए आपको क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना है, फिर चारों ऑप्शन को देखना है कि कौन सा डायग्राम कैटेगरी के अंतर्गत आएगा और आपको राइट करना है। आगे देखिए अपना नेक्स्ट एग्जाम्पल भी अपन देखते हैं। तो आप देखेंगे है अपना जानवर, बिल्ली और डॉगी। इसमें आप अब देखिए बताइए दिए गए जो चार ऑप्शन है उनमें से कौन सा ऑप्शन है वह राइट होगा जानवर, बिल्ली और डॉगी यानी कुत्ते के लिए। यानी आपके पास में नाम दे रखे हैं जानवर, बिल्ली और कुत्ता, क्या ए राइट होगा? तो अगर ए राइट होता है तो आपको पता होना चाहिए कि जानवर बिल्ली भी होती है और जानवर कुत्ता भी होता है। क्या कुत्ता भी बिल्ली होती है क्या? क्या कुत्ता भी बिल्ली होती है क्या? तो आपको पता है ऐसा कभी भी नहीं होता है। तो इस स्थिति में ये तो होगा ही नहीं। अब बी की बारी आती है तो बी में बड़ा सर्कल है वो जानवर, छोटे छोटे जो सर्कल है वो हो गए कुत्ता और बिल्ली। क्योंकि कुत्ता और बिल्ली किसकी श्रेणी में आते हैं? जानवरों की श्रेणी में ही आते हैं और सारे जानवर कुत्ता बिल्ली नहीं होते, इसलिए बड़े भाग के कुछ छोटे छोटे भागों को अलग अलग दर्शाया गया। ध्यान दीजिएगा दोनों भाग क्या है, अलग अलग है, दोनों आपस में किसी प्रकार से टच भी नहीं है। तो आप इसमें लिख लीजिए बड़ा भाग हो जाएगा जानवर और छोटे जो दोनों भाग है उसमें एक भाग हो जाएगा बिल्ली के लिए प्रदर्शित और दूसरा भाग डॉगी या कुत्ते के लिए प्रदर्शित हो जाएगा। तो इस स्थिति में यह ऑप्शन आपका राइट होगा। अगर आप यह करते हो तो आप क्या कहोगे, क्या यह जानवर है या यह जानवर है या यह जानवर है? अगर आप इसको जानवर मानते हो तो यह क्या हो जाएगा, बिल्ली हो जाएगा और यह कुत्ता हो जाएगा। तो बिल्ली तो सारे जानवर ही होते हैं, लेकिन कुछ भाग ही जानवर को काट रहा है, तो क्या जानवर के अलावा क्यों बिल्ली होती है क्या? तो इस स्थिति में यह भी नहीं होगा। और यह देखोगे तो कौन से दो भागों को रखा गया है, एक भाग को अलग किया गया है, तो यह भी नहीं होगा। इस स्थिति में आपका बी ऑप्शन राइट होगा। यानी देखिए आपको करना क्या है, दिए गए ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। फिर उनको दिए गए जो ऑप्शन है आपके पास में चार, ए ब स द, इनकी कैटेगरी में रखना है कि अगर मैं यह ऑप्शन राइट करता हूं तो अगर यह जानवर होंगे, यह बिल्ली होगी और यह कुत्ता होगा, तो मध्य में तीनों भाग काट रहे हैं, तो क्या तीनों चीज एक हो सकती है क्या? जानवर, बिल्ली जानवर होती है लेकिन कुत्ता कभी बिल्ली नहीं होती, तो इस स्थिति में यह होगा नहीं आपका, इस स्थिति में भी नहीं होगा क्योंकि जानवर के अंदर ही बिल्ली आती है और कोई बिल्ली नहीं होता, तो इसीलिए यह जो बड़ा भाग जानवर का होगा और छोटे भाग बिल्ली को प्रदर्शित करेंगे, और यह भाग तो होगा ही नहीं क्योंकि जानवर की कैटेगरी में अगर कुत्ता आ गया तो बिल्ली कोई अकेली थोड़ी होती है, बिल्ली भी तो जानवर की श्रेणी में आती है। इसी तरीके से आपको सवाल को सोल्व करना होगा वन बाई वन। आगे देखिए, फैक्ट्री, मशीन और उत्पाद, क्या दे रखा है? फैक्ट्री, मशीन और उत्पाद। इसके लिए अगर आपके लिए ऑप्शन बनाए जाएं तो बताइए आप क्या बन सकते हैं आपके ऑप्शन। ऐसे अगर ऑप्शन हो आपके पास में कि फैक्ट्री, मशीन और उत्पाद के लिए यह वेन डायग्राम दे रखे हैं आपको वन, टू, थ्री और फोर, और इनमें से कौन सा इसके लिए राइट होगा, क्या ए होगा या बी होगा या सी होगा या डी होगा। तो इसके लिए आपको अपना वही तरीका अपनाना है कि प्रत्येक के लिए आपको क्या रखने हैं, मान रख रख के प्रदर्शित करने। यानी आप रखिए कि अगर मैं इसको फैक्ट्री मानता हूं तो ये मशीन हो जाएगी, ये उत्पाद हो जाएगा, तो क्या उत्पाद मशीन हो सकता है या मशीन फैक्ट्री हो सकता है, या ऐसे सेट हो सकते हैं, या इसमें सेट होएंगे या इसमें सेट होएंगे। यानी आप उनको जिस वेन डायग्राम में प्रदर्शित करते हैं उनमें उसका नाम लिख लीजिए और उसमें क्रॉस चेकिंग भी करनी होगी, क्रॉस क्वेश्चंस भी करने होंगे कि दिए गए ऑप्शन में से कौन सा राइट होगा। तो अपन को पता है यह राइट नहीं होगा, लेकिन फैक्ट्री में मशीन होती है, फैक्ट्री में उत्पाद भी होता है, लेकिन दोनों बाहर भी तो नहीं हो सकते, इसीलिए यह भी नहीं हो सकता। अब आप देखेंगे कि एक चीज तो अंदर और एक चीज बाहर, इम्पॉसिबल। अब देखिए यहाँ पे आपका सी ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा, क्योंकि एक जो फैक्ट्री होती है उसी फैक्ट्री में मशीनें पाई जाती है और उसी फैक्ट्री में क्या बनते हैं, उत्पाद बनते हैं। तो इस लॉजिक लगाना है, ये कैटेगरी कौन सी है, वेन डायग्राम की लॉजिक की कैटेगरी है और दिए गए ऑप्शन में इसमें यह लॉजिक इसके लिए सेट बैठ रहा है, यह लॉजिक इसमें अन्य की तुलना में जो परसेंटेज है वो इसका राइट होने की संभावनाएं ज्यादा है। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन राइट होगा। बड़ा भाग क्या हो जाएगा, फैक्ट्री, और फैक्ट्री में ही उत्पाद, और फैक्ट्री में ही क्या पाई जाती है, मशीनें, इसीलिए ऐसा भी इसका आंसर हो सकता है। देखिए यहां पे एक ऑप्शन और भी था, उसको मैंने चेंज किया। पहले ऑप्शन क्या था यहाँ पे, यहाँ पे ए पे देखिए क्वेश्चन था, ऐसा था ऑप्शन एक दो तीन। तो इस स्थिति में यह भी राइट हो सकता है, यह भी राइट हो सकता है। क्यों हो सकता है तो मैं आपको बताऊं कि यह क्या है, फैक्ट्री, और फैक्ट्री में क्या है, मशीनें, और मशीनों से क्या तैयार होता है, उत्पादन। तो बताइए यह भी तो राइट हो सकता है ना। इसीलिए वेन डायग्राम के अंदर चारों ऑप्शन में राइट टिक करने से पहले दिए गए चारों ऑप्शन को अच्छे से चेक करना है और देखना है कि कौन सा वेन डायग्राम सटीक हो रहा है, दिए गए ऑप्शंस के अनुसार कौन सा राइट हो रहा है। आपने देखा टेबल कुर्सी फर्नीचर के लिए यह होगा, कपड़ा कमीज के लिए यह होगा और टाई कमीज के लिए होगा, तो तीनों अलग अलग हो जाएंगे। जानवर बिल्ली कुत्ता, तो जानवर और बिल्ली और कुत्ता जानवर की कैटेगरी में आते हैं, तो इस स्थिति में यह हो जाएगा। फैक्ट्री मशीन उत्पाद की कैटेगरी देखोगे तो यह इसका आंसर राइट हो जाएगा। यह थी वेन डायग्राम के ऊपर अपनी पहली क्लास। पहले तो अपन ने इसके जो दसों प्रकार थे उसको समझा, फिर अपन ने कुछ एक महत्वपूर्ण उदाहरण भी सॉल्यूशन किए हैं और आगे भी अपन करेंगे। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को शेयर करने में किसी प्रकार से कोई कंजूसाई ना बरतें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको दिए गए ऑप्शन समझ में आ रहे हैं या किसी प्रकार से कोई वीडियो के अंदर सुधार भी सुधार अगर करना हो तो वो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और इससे संबंधित कोई आपका क्वेश्चन हो तो कमेंट में पुटअप कर दीजिए, नेक्स्ट की क्लास में आपको उसका सॉल्यूशन करवा दिया जाएगा। धन्यवाद।